आज आप exercise 5.1 का question number 11 देखेंगे इसमें आपको 11 to 13 जो question दिये गये हैं उसका इनवर्स करना है करने के लिए हम उसका रेसी फ्रोकर में लेते हैं इसे एक्वल वन अपान 4-3 यहीं आपका आंसर हो गया लेकिन यहां पर आप देख रहें कि जो है आपका टर्म 4-3 आई है और जब तक डिनोमेटर में आई का टर्म है तक तक वो एंसर नहीं दिखा जा सकता इसलिए आप इसको चेंज करेंगे साल करेंगे इसके कांट्वेट से मुल्टिप्लाई डिवाइड करके 4-3 आई का कांट्वेट आप जामके रहें बोड़ ग्रस 3 आई से डिवाइड कर दिया जाएगा और मुल्टिपाई कर दिया और ये ए मानस P, A प्रस B आप जांते हों दिख स्थ्दाय मैनस, P स्थ्थ्दाय होता और दिखेंगे वएदो, 4-3 i का बोड़ दिख से डिखthen 4-3 i來ए 18-9 i some 5 हो जाएगा, सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगला कुश्चन आपको कर बताया जाएगा सब्सक्राइब कर सकते हैं